जैन संत आचार तुलसी एक बौध कथा सुनाया करते थे एक मच्छवारा समुद्र से मचलियां पकड़ता और उन्हें बेचकर अपनी जीवन यापिका चलाता था एक दिन एक वनिक उसके पास आकर बैठा उसने पूछा मित्र क्या तुमारे पिता हैं उसने जवाब दिया नहीं उन्हें समुद्र की एक बड़ी मचली निगल गई उसने फिर पूछा, तुमारा बड़ा भाई, मचवारे ने जवाब दिया, नौका डूप जाने के कारण वैभी समुदर में समा गया वनिक ने फिर पूछा, दादा जी और चाचा जी की मृत्यू कैसे हुई, मचवारे ने बताया, वैभी समुदर में लीन हो गए थे वनिक ने ये सुना तो बोला मित्र ये समुद्र तुमारे विनाश का कारण है बावजूद इसके तुम तट पर आकर रोज जाल डालते हो क्या तुम्हें मरने का भै नहीं है मचवारा बोला भैया मौत जिस दिन आनी होगी आएगी ही तुमारे घरवालों में से दादा परदादा पिता में से शायद ही कोई इस संसार में हो और ना ही वो कभी इस समुद्र तक आए हो फिर भी वे सभी लोग चले गए मौत कब आती है और कैसे आती है ये आज तक कोई भी नहीं समझ सका फिर मैं बेकार ही बैट कर मौत की चिंता करकर अपने कर्म से पीछे क्यों हटू जैसा कि भगवान महावीर ने कहा है मृत्यू किसी भी द्वार से आ सकती है इसलिए आत्म ज्यानी ही मौत के डर से बचा रह सकता है जो जन्म लेता है उसकी मृत्यू निश्चित है इसलिए मृत्यू से भैवीत होने की जगा सत कर्मों के माध्यम से मरण को शुब बनाने का प्रयास करना चाहिए